सो हेलो और एक और वीडियो में आपका स्वागत है। जो चाबी आप मेरे हाथ में देख रहे हो, ये चाबी हमारी बिलोंग करती है इस प्रोडक्ट को। ये है आपके सामने टोयोटा की ग्लेंजा और ये इसका बेस मॉडल है जो कि CNG में आता है, मतलब कि S model. अब इसकी वीडियो क्यों बनाई जा रही है उसका रीज़न बताते हैं आपको। अभी हाल फिलहाल मतलब मार्केट के अंदर एकदम बूम सा आया CNG गाड़ियों को लेके, जैसे कि Hyundai की एक्स्टर आई है वो CNG के साथ आई है, और टाटा ने तो भाई अच्छी खासी रेंज मार्केट में अवेलेबल करा दी है CNG गाड़ियों के साथ, जिनमें कि ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी दी है, जिसके साथ आपको स्पेस मिल जाती है, CNG मिल जाती है, और क्या ही शानदार मतलब वो चीज़ कर दी कंपनी ने। बट इस गाड़ी को फिर भी आप क्यों लोगे, तो इसके रीजंस आपको बताते हैं। पहली चीज़ इनका नेटवर्क, इनका जो एम्पायर जो उन्होंने बिल्ड किया है ना भाई, कि कोई इशू वाला काम नहीं है इनकी CNG का स्टिल आज भी एक वो चीज़। और दूसरा इस गाड़ी की रिफाइनमेंट, चाहे कोई कितना ही कुछ भी कर ले, इस गाड़ी के जितना रिफाइनमेंट नहीं आ सकता है भाई। और CNG में जो ये गाड़ियाँ परफॉर्म करती हैं आपको पता होगी, वो दोनों बहनें हैं बलेनो और एक ग्लेंजा, दोनों same engine same platform share करती हैं, नाम अलग अलग हो जाते हैं दोनों ही गाड़ियों के, बट टेक्नोलॉजी दोनों ही गाड़ियों की सेम है। और बात हम मतलब दोनों ही गाड़ियों के साथ साथ करेंगे कि क्या है कुल मिला के। तो ये इसका S model है, ये CNG में बेस मॉडल है इसका। 8,60,000 ये आपको एक शोरूम कॉस्ट करती है दिल्ली फरीदाबाद के अंदर। अब जितनी भी टाटा ने गाड़ियाँ निकाली हैं उनका कोई भी वेरिएंट उठा लेना इस प्राइस पॉइंट पे, और एक्स्टर का भी CNG वाला वेरिएंट आप देख लेना इस प्राइस पॉइंट पे। एक सनरूफ एक्स्ट्रा कर दिया उन्होंने, इसके अंदर अभी तक ऐसा कोई सनरूफ वाला ऑप्शन नहीं देखने के लिए मिलता आपको। बाकी क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं अगर आप साइड बाय साइड देख रहे हो तो बता देते हैं। इसके S model मतलब कि इसके बेस मॉडल के अंदर, इसके अंदर भी सामने यहाँ प्रोजेक्टर आपको देखने के लिए मिलते हैं जो कि हेलोजन बेस है, इंडिकेटर्स वगैरह हैं, और ये नीचे आप देख सकते हो क्रोम की पूरी लाइन्स वगैरह देखने के लिए मिलती हैं। ये है इसकी डायमेंशन वगैरह देख लेना कितनी लंबी ऊंची चौड़ी है ये। नीचे यहाँ पे कोई फॉग लैंप्स वगैरह नहीं दिए हुए हैं, यहाँ पे जस्ट एक क्रोम के इंसर्ट्स वगैरह आपको मिलते हैं। और नीचे की जितनी फिनिश आप देख रहे हो सब एक कार्बन फाइबर जैसी दी हुई है, है तो प्लास्टिक बट इसका पैटर्न थोड़ा वैसा सा है। बाकी यहाँ पे आप देखोगे तो काफ़ी बड़ा सा विंग मिलता है आपको क्रोम का, बीच में टोयोटा का लोगो है और इस लोगो की ही कीमत है। जस्ट आप मतलब एक स्टेटमेंट लेके चलो ये कि आप कुछ भी दे लो लोगों को फीचर देने को, फीचर तो MG भी काफ़ी सारे देती है बट वो नहीं बिक पाती है इतने अच्छे लेवल पे, क्योंकि बात आ जाती है ट्रस्ट की और एक अच्छे नेटवर्क की, जो टोयोटा ने अपना नाम बनाया हुआ है इंडियन मार्केट के अंदर। और ग्लोबली भी जो हम बात करें, ये तो चलो ग्लोबली नहीं है ये वाला प्रोडक्ट, बट अगर हम ग्लोबली भी बात करें तो टोयोटा एक अच्छा खासा नाम जो है बिल्ड करके बैठी है भाई, मतलब जिसको बीट करना थोड़ा सा इम्पॉसिबल है और किसी ब्रांड के लिए। तो एक ये वाला जो पॉइंट है ना, ये ही एक सबसे बड़ा रीज़न है कि आप इसकी तरफ जाओगे। कल को कुछ भी चीज़ होती है, एक तो पहली चीज़ में कोई ज़्यादा शोशेबाजी नहीं आती, कोई ऐसे फंकी फीचर्स नहीं आते हैं जिन्हें देख के आप अट्रैक्ट हो गए। ये एक प्योर CNG car है जिसमें आपके बेसिक फीचर्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं एक अच्छे खासे नेटवर्क के साथ और नो इशू के साथ, मतलब कि कोई कंप्लेंट्स वगैरह नहीं है। साइड में आते हैं, साइड में देखोगे इसके टायर सेक्शन वगैरह, तो यहाँ पर आपको अपोलो टायर मिलते हैं इस गाड़ी के अंदर। फिलहाल टायर सेक्शन जो है 185/65 R15, मतलब कि कुछ ऐसा सा ही आपने पंच के अंदर भी देखा होगा, सेम ऐसा सा ही टायर सेक्शन उसके अंदर भी आता है। आगे डिस्क, पीछे आपको ड्रम ब्रेक्स मिल जाते हैं इसके अंदर भी। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करते हैं तो ऑलमोस्ट 170 mm की ग्राउंड क्लियरेंस भी ये गाड़ी आपको ऑफर करती है। ORVM जो है आप देख सकते हो बॉडी कलर्ड है, ये इंडिकेटर्स के साथ आपको देखने के लिए मिलते हैं यहाँ पे। और ये डोर हैंडल्स भी जो है बॉडी कलर है, प्लेन विंडोज़ हैं, ये पिलर जो है मैट ब्लैक है, ऊपर की साइड रूफ रेल्स नहीं आती हैं, नॉर्मल एंटीना आता है और यहीं से डलती है इसके अंदर भी CNG, मतलब इसके लिए भी आपको कोई बॉन्ड वगैरह खोलना नहीं है और इनकी CNG पे कोई डाउट नहीं कर सकता भाई। आप साइड बाय साइड सारी गाड़ियाँ चला लेना, ना ही आपको अंडर पावर लगेगी, ना ही आपको ऐसा लगेगा कि भाई कि कुछ कमी सी फील हो रही है, ना आपको ज़्यादा वाइब्रेशन होगी। और इतनी तगड़ी माइलेज क्लेम करती है ना कंपनी, मतलब 30-33 तो आराम से हाईवे पर निकाल देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो CNG जिस लिए आप लोगे वही पर्पस आपका पूरा ना हो तो क्या ही फ़ायदा। फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे स्पॉइलर है, स्टॉप लैम्प डिफॉगर है और यहाँ पे वाइपर वगैरह नहीं आता, CNG का स्टिकर है। और ये मत कहना भाई पेड वीडियो नहीं है, ये मैं अपने ओपिनियन जो है शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि CNG मतलब बहुत सारी गाड़ियाँ ऐसी हैं उनमें आ तो जाती है, बट मतलब क्या ये मतलब फ़ायदा ही क्या उसका जब इतना कामयाब ही ना हो, आप जिस पर्पज़ से गाड़ी लो आपका पर्पस ही पूरा ना हो। तो ये है मेरा मोटिव आपको समझाने का। यहाँ पे टेल लैम्प्स आप देख सकते हो कुछ इस तरीके के यहाँ पे देखने मिलते हैं। ग्लेंजा है, यहाँ पे मॉडल S की बैजिंग है, टोयोटा का लोगो है और यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स वगैरह आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पे 4 पार्किंग सेंसर्स भी मिलते हैं पीछे। और अभी बात करते हैं इस गाड़ी के बूट के बारे में, मतलब जिसको लेके अदर कंपनीज ने भाई ये कर दिया ना कि भाई ये क्या ही दे दिया, बस यहीं पे आके थोड़ी सी बात टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। जैसे कि ये स्पेयर व्हील थोड़ा सा एडजस्ट हो जाए ना तो भी यहाँ पे स्पेस मिल सकती है आपको, बट डिसेंट सी स्पेस अब भी मिल जाती है, थोड़ा बहुत मतलब सामान आप रख सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो अच्छा सा मतलब यहाँ पे कॉलम मिल जाता है, थोड़ी स्पेस इसके ऊपर मिल जाती है। इस स्पेयर व्हील की वजह से थोड़ा ज़्यादा स्पेस जो है यूटिलाइज़ करना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा, अदरवाइज डिसेंट सी स्पेस मिल जाती है। ऐसा तो नहीं है कि भाई जैसे पंच और उसके अंदर है टियागो टिगोर वगैरह के अंदर कि भाई बिल्कुल एकदम फ्लैट बेड सा दे दिया एक ऊपर की साइड आप सामान रख लो, वैसा नहीं है। बट यहाँ पे CNG में आपको एक प्लस पॉइंट मिल जाता है कि भाई इनकी CNG बहुत ज़्यादा शानदार परफॉर्म करती है, इसमें कोई दो राय नहीं है और इस चीज़ की गवाही हर वो बंदा दे सकता है जो ये गाड़ी चलाता हो। सो ये है सिंगल सिलेंडर आता है, कोई ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी वगैरह यहाँ पे नहीं है। और एक सेकंड इस बूट को बंद कर लेते हैं और अभी चलते हैं गाड़ी के अंदर की अंदर से क्या क्या चीज़ें मिलती हैं जो मार्केट में दूसरे प्रोडक्ट से इस गाड़ी को थोड़ा बेटर साउंड कराती हैं, मतलब बेटर दिखाती हैं, फिर प्रेजेंस कराती हैं। तो फीचर्स की यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आप थीम देखो ओवरऑल, मतलब बेज एंड ब्लैक की थीम मिलती है जो कि थोड़ा सा न्यूट्रल रखती है माहौल को, ना तो ज़्यादा डर लगता है ना ही ज़्यादा ऐसा है कि भाई कोई चीज़ ज़्यादा ब्राइट हो रही हो। तो एक बढ़िया सा कॉम्बिनेशन आपको मिलता है और काफ़ी ज़्यादा शानदार लगता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। डोर पैनल की बात करें तो यहाँ पे फैब्रिक आपको देखने को मिलता है। डोर पैनल पे बेज एंड ब्लैक का दोनों ही फैब्रिक हैं, चारों पार विंडोज़ आ जाती हैं, डोर्स के लॉक, विंडोज़ के लॉक, ORMs के इलेक्ट्रिकल कंट्रोल्स हैं, फोल्ड अनफोल्ड आप कर सकते हो इन्हें इलेक्ट्रिकली यहीं से। स्पीकर हैं, बोतल होल्डर है, 4-वे मैनुअल एडजस्टेड सीट है और ये भी आप देख सकते हो डुअल सीट में बेज एंड ब्लैक के साथ ही है। ट्रैक्शन कंट्रोल की बटन है, CNG का स्विच है और भाई ये ही है, बस ये लगा लो। इनकी CNG का ही कोई तोड़ नहीं है। बाकी तो आपको पता है प्रोडक्ट तो काफ़ी सारे हैं मार्केट के अंदर। नीचे की साइड बोनट खोलने का लेवर है, फ्यूल खोलने का लेवर, तीनों पैडल्स हैं और डेड पैडल के लिए भी यहाँ पे प्लेसमेंट आपको दी हुई है। अभी चलते हैं गाड़ी के अंदर और चीज़ों के बारे में बातचीत करें तो एक चीज़ ये भी है कि इस गाड़ी के अंदर स्पेस अच्छी खासी मिल जाती है और काफ़ी ज़्यादा प्रोपोर्शनेट लगती है गाड़ी अगर स्पेस की बात करी जाए तो उस मामले में, और कंफर्टेबल भी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। सो ये है इसकी चाबी और ये मैं भी आपको ऑन कर दिखा देता हूँ सारी चीज़ें। और यहाँ से डलेगी चाबी, जैसे आप एक बार ऐसे घुमाओगे स्टीयरिंग व्हील अपना अनलॉक हो जाता है। इंफोटेनमेंट सिस्टम आता है इसके अंदर जो कि ऑन हो जाएगा। ये देखो टोयोटा का लोगो बन के आ चुका है। एक बेसिक फीचर ये आपको यहाँ पे मिल जाता है। एक बार और चाबी घुमा देते हैं तो ये देख लो भाई सारी चीज़ें बढ़िया एकदम। ये देखो 8000 तक यहाँ पे RPM है, 220 की टॉप स्पीड मार्किंग भी दी हुई है। और अभी आपको ये वीडियो में ज़्यादा चीज़ें जस्टिस नहीं हो रही होंगी, बट बहुत सिंपल सोबर सा डायल यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं ये दोनों ही आपको। और मतलब ब्राइटनेस और जो नीडल्स वगैरह हैं, ओवरऑल जो लाइटनिंग इसके अंदर दी हुई है वो आपको प्यारी लगेगी अगर आप किसी भी दूसरे प्रोडक्ट से इसे कंपेयर करते हो। और अगर आपको एनालॉग डायल पसंद है तो डेफिनेटली आपको पसंद आ जाएगा। बीच में एक MID मिलती है, इसके अंदर बेसिक जितने भी फीचर्स हैं वो आपको देखने को मिल जाते हैं जो भी आपके नीड के हैं। टाइम, आउटसाइड टेम्परेचर, फ्यूल कौन कौन सा है, ट्रिप ए, ऑडो वगैरह सब, ठीक है। ये स्टिक्स वगैरह मिल जाती हैं जिनके थ्रू आप इन्फॉर्मेशन सेट कर सकते हो। यहाँ पे वाइपर्स के कंट्रोल आ जाते हैं, हेडलैम्प्स और इंडिकेटर्स कंट्रोल हैं। स्टीयरिंग की बात करें तो कुछ ऐसा मिलता है, नीचे से फ्लैट बॉटम है, कंट्रोल्स मिलते हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम के, फोन उठाने काटने का बटन है, वॉइस कमांड का फीचर भी है यहाँ पे। एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है इसके अंदर। और यही है यहाँ से ऊपर से देखो पूरा ग्रेश फॉर्म में आपको देखने मिलता है इसका हेडलाइन। और यहाँ पे आप देखोगे तो एक रीडिंग लाइट भी मिल जाती है पीछे वाली रो के लिए, आगे वाली रो के लिए तो ये दी हुई है दोनों आगे, तो एक अच्छी चीज़ ये भी है। एक मैनुअल डिमिंग IRVM है इधर एक साइड, टिकट होल्डर वगैरह यहाँ पे नहीं मिलता। बाकी मटीरियल जो है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। डैशबोर्ड का व्यू देखो, अगर आपको रिफ्लेक्शन समझ में आ रहे होंगे तो आप फील कर पाओगे कि चीज़ें क्या हैं। जैसे कि ऊपर से ये पूरा मैट ब्लैक है और ये मतलब मैट ब्लैक नहीं जैसा होता है डैशबोर्ड वैसा सही है। और यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक है ये और नीचे से बेज है। टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है, AC vent, hazard light की बटन, ऑटोमेटिक AC आता है इसके अंदर। एक तो का चार्जिंग सॉकेट है, USB port है, स्पेस है, दो कप होल्डर्स है, 5 स्पीड का मैनुअल गियर लीवर कुछ ऐसा है, हैंड ब्रेक है क्रोम टिप के साथ है। कप होल्डर वगैरह यहाँ पे नहीं है और कोई आर्मरेस्ट वगैरह नहीं आता है यहाँ पे। और यहाँ पे भी डिसेंट सी स्पेस आपको मिल जाती है ग्लो बॉक्स के अंदर। तो देखो सबसे अच्छी चीज़ गाड़ी के बारे में जो है इसकी फील। और अगर आप एक CNG product ले रहे हो तो सीधी सी बात है उस गाड़ी की जो रिफाइनमेंट है वो भी अच्छी होनी चाहिए, पावर भी अच्छी होनी चाहिए और सीधी सी बात ये कि माइलेज भी अच्छी होनी चाहिए गाड़ी की। CNG बंदा इसीलिए लेगा कि रनिंग ज़्यादा है और थोड़ा रनिंग कॉस्ट जो है थोड़ा सा कम आ जाए। बाकी अब वैसे ज़्यादा फ़र्क तो पड़ता नहीं, बट फिर भी CNG पे गाड़ी चलती तो ज़्यादा ही है भाई। 1 kg CNG अगर हम बात करते हैं तो पेट्रोल से तो ज़्यादा ही चलती है, वो वहाँ पे आप देख लेना कुछ इस तरीके से इक्वल करके। बट <clears throat> ये ही सिर्फ पॉइंट्स नहीं है, गाड़ी की फील जो ओवरऑल है वो शानदार है, कंफर्टेबल गाड़ी आपको लगेगी अगर आप बैठते हो और एक फैमिली प्रोडक्ट लेते हो तो आप इसकी तरफ जा सकते हो। गाड़ी का मतलब जितना भी बाहर की प्रोफाइल है, अंदर का डैशबोर्ड, इंटीरियर, सब कुछ मिला जुला के एक शानदार सा कॉम्बिनेशन कुल मिला के। बाकी ये आगे की बातचीत थी, अभी पीछे का कंफर्ट भी आपको चेकआउट करा देता हूँ कि पीछे कंफर्ट कैसा मिलता है और क्या क्या चीज़ें आपको पीछे मिल जाती हैं। और अभी चलते हैं गाड़ी की रेयर सीट पे और ये सारी चीज़ें भी दिखाता हूँ आपको। पहली चीज़ तो ये देख लो, मतलब पूरा 90 डिग्री तो नहीं है बट इतना कम भी नहीं है कि आपको अंदर बाहर होने में दिक्कत हो। एक ये चीज़ यहाँ पे पीछे वाले डोर पैनल पे आपको फैब्रिक मिल जाता है, स्पीकर है, पावर विंडो है, बोतल होल्डर है, ब्लैक कलर का डोर लेवर है। अभी बात करते हैं कंफर्ट की, क्योंकि फैमिली के हिसाब से अगर आप ये गाड़ी लोगे तो कंफर्टेबल होना ज़रूरी है गाड़ी का। तो कंफर्ट में कोई कमी नहीं है भाई, बिल्कुल भी कोई कमी नहीं है। थर्ड आप सुन सकते हो, बढ़िया बूम आती है एकदम। ये स्पेस देखना, 5'9 मेरी हाइट है। ये थाई रूम आप देख सकते हो और ये हेड रूम भी आप देख सकते हो। मतलब हर तरीके से देखा जाए तो मतलब ठीक ठाक है। और यहाँ पे पीछे थोड़ी स्पेस वगैरह मिल जाती है। एक टोयो का चार्जिंग सॉकेट है, यहाँ पे स्पेस वगैरह है, यहाँ पॉकेट नहीं है और यहाँ भी कोई पॉकेट नहीं है। और पीछे से देख लो कुछ ऐसा दिखता है डैशबोर्ड का व्यू। एक रीडिंग लाइट यहाँ पे आपको मिली जाती है पीछे वाली रो के लिए, मैंने आपको दिखा दिया। यहाँ पे 1, 2 और 3 ग्रैब हैंडल्स मिलते हैं जो कैसे ईजी फोल्ड हो जाते हैं। और यहाँ पे 1, 2, 3, 4, पाँचों के पाँचों एडजस्टेड हेड रेस्ट है। और ये अपना पाँचों के पाँचों सीट बेल्ट के साथ आते हैं। 60-40 के यहाँ पे ऑप्शन भी आपको देखने मिल जाता है। मिनिमल सा हम ज़रूर है, बट फिर भी यहाँ पे 3 बंदे बैठ जाएंगे, क्योंकि ये स्पेस आप देख सकते हो कितनी मिलती है यहाँ पे। तो लेग रूम में कोई कमी नहीं है, 5'9 के हिसाब से सीट एडजस्टेड है। और ये देख लो आप मेरे पास स्पेस कितनी है। तो कुल मिला के केबिन मस्त है इस गाड़ी का। अगर किसी भी टाटा की खासकर किसी भी गाड़ी से आप कंपेयर करोगे तो डेफिनेटली आपको इस गाड़ी का इंटीरियर जो है पसंद आएगा। और अभी इसका इंजन भी दिखा देता हूँ आपको, जहाँ ये गाड़ी मतलब हर बार प्लस पॉइंट ले जाती है और उसका कोई तोड़ भी नहीं है, आप चाहे कितना ही कुछ भी कर लो, वो दिखाता हूँ आपको एक बार। सो बात करें इस गाड़ी की मेन हाईलाइट के बारे में, जहाँ पे मतलब इस गाड़ी का कोई तोड़ ही नहीं है। तो पहली बात, यहाँ पे इंसुलेशन पैडिंग मिलती है, जो कि आप प्लस पॉइंट पे लेके चलो कि ये दी हुई है, क्योंकि ये इंजन इतना रिफाइन है कि यहाँ पे कोई आवाज़ ये करता ही नहीं है। यहाँ आपको मिलता है 1.2 लीटर्स का 4 cylinder naturally aspirated petrol engine, जो कि CNG के साथ कंबाइंड है। और ये ऑलमोस्ट 76 bhp निकालता है। 98 Nm के आसपास का इसमें आपको टॉर्क देखने के लिए मिलता है। और 55 लीटर का जो वो टैंक आता है उससे 1 kg CNG में 30 की माइलेज कंपनी क्लेम करती है भाई, 30 की। और सिर्फ 30 कंपनी क्लेम कर रही है। मेरे पड़ोस में ही भाई एक स्विफ्ट के अंदर उन्होंने लगवाई है CNG भी, आफ्टर मार्केट लगवाई है, और वो खुद अपने मुंह से कह देते हैं कि भाई 33 तक की मैं मतलब निकाल रहा हूँ। तो इस मामले में जिस पर्पज़ से आप अपनी CNG car लोगे वो ये ही गाड़ियाँ आपका फिलफुल कर सकती हैं, नो डाउट, जिस पे आप ट्रस्ट कर सकते हो आँख बंद करके, और अच्छी खासी माइलेज भी आपको निकाल के देंगे ये। तो ये था ओवरऑल सब कुछ। यहाँ पे अपना देख लो वाइपर फ्लूइड वगैरह है, ब्रेक ऑयल है, बैटरी फ्यूज बॉक्स वगैरह, कूलेंट वगैरह यहाँ से डलेगा। ये है अच्छा खासा 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन। और अब इसको बंद कर लेते हैं एक सेकंड, फिर मिलते हैं। सो ये थे आपके सामने टोयोटा ग्लेंजा, ये इसका S model था CNG में, मतलब आप कह लो CNG वाला बेस मॉडल था इसका। और आप देख लो इसके हिसाब से आपको क्या क्या चीज़ें इसमें मिल जाती हैं, और कोई दूसरी गाड़ी से कंपेयर कर लेना, शायद कुछ चीज़ों में गाड़ी आगे हो सकती है वो इससे, बट जिस काम के लिए आप इसे लोगे एक टेंशन फ्री CNG car के पर्पज़ से, ये गाड़ी आपको फिलफुल करेगी, अच्छी खासी माइलेज देगी, अच्छा खासा नेटवर्क लेके आती है। और आपको पता ही भाई इनका सर्विस चार्ज भी कुछ ज़्यादा नहीं होता, और मतलब ज़्यादा चिक चिक आपने सुनी नहीं होगी इनकी CNG को लेके। तो ये थी ओवरऑल एक छोटी सी वीडियो इस प्रोडक्ट के बारे में। तो CNG का भी हल्ला मचा हुआ मार्केट के अंदर, तो इस गाड़ी को भी आप कंसीडर कर सकते हो अगर आप ले रहे हो। तो ये था एक छोटा सा वीडियो, कैसी लगी वीडियो बताना, एक गाड़ी के बारे में आपकी क्या राय है, कोई नेगेटिव पॉजिटिव है अगर इस गाड़ी का कोई ओन करता है तो प्लीज़ जरूर शेयर करना कॉमेंट में। और हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।